नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतों पून जानकारी को ले करके जिहाँ यह नूसखा एक हपते में मिटा देगा चेहरे के सब दाग धब्बे और मुहां से एक बार में ही देख लें आप फर्क आज मैं ऐसी समस्या के बारे में आपको बताऊंगा जिससे अक्सर लोग जूसते रहते हैं जाहें वो कम उमर के नौजवान हो या हाउस वाइप सब इस समस्या से रोज ही फेश टू फेश होते हैं और इसी वज़ा से उनका आतनो विश्वास भी कम होता है जिहां दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ चेहरे के दाग धब्बों के बारे में वैसे तो मैं जानता हूँ कि आप लोगोंने बहुत सारे ट्रीटमेंट यूज कर चुके होंगे बहुत सारी क्रीम बहुत सारे नुस्के और बहुत सारे अंग्रेजी दवाईयां आपने इस्तेम प्राक्रितिक चीजों के बारे में जिनके इस्तेमाल से आप अपने आप को स्वस्थ कर सकते हैं अपनी स्किन को healthy and glowing बना सकते हैं जिहां निमबू प्याज और एक ऐसे घरेलू नुस्खे के बारे में हम आपको बता रहे हैं शायद आपने पहले इस्तेमाल किया होगा या नहीं किया होगा लेकिन कहीं न कहीं शायद आपसे कुछ न कुछ गलती जरूर होए होगी जिसकी वज़े से आपको लाफ नहीं मिल पाया होगा अगर आप निम्भू के रस को अपने चेहरे के दाग और धबे पर रूई की मदद से लगाते हैं और उसको पांच मिनट ऐसे ही छोड़ दें और फिर ठंडे पानी से दोलें ऐसा करने पर आपके चेहरे में 15 दिन के अंदर बदलावाना शुरू हो जाएगा आप चाहें तो यहीं प्रक्रिया प्याज के रस के साथ भी कर सकते हैं और इलोवेरा जेल के बारे में तो आपने सुना ही होगा आप उसको अगर रात में सुने से आधे घंटे पहले चेहरे पर लगाते हैं तो आपके चेहरे पर चमक यानि की ग्लू तो आता ही है साथ ही आपके चेहरे के सारे दाग धब्बे भी खत्म हो जाते हैं चेहरे के दाग धब्बे आने का मुख्य कारण हमारे पेट से होता है अगर हमारा खाना सही नहीं है तो हमारा खून सही नहीं होगा हमारे खून में गंदगी होगी जिसकी वज़े से हमारे चेहरे पर दाग धब्बे और मुहां से तो एक बात तो आप अच्छे से समझ लीजिए कि अगर आपका पेट सही है तो आपका पूरा शरीर ठीक रहेगा आप संतुलित भोजन करें रूज सुबह सेर पर जाएं खाना खाने के बाद तुरंत ना लेटें पानी परयापत मातरा मेलें तथा हरी सब्जियों का ज्याद खाने के साथ साथ आपको पानी परयापत मातरा में पीना है और खाने पीने में उच्छी चीजों का इस्तेमाल यानि कि समावेश हमेशा खरते रहना है आपको सही चीजों को खान पान के लिए सेलेक्ट करें हरी पत्तेदार सबजियां फल को जरूर सामिल करें आप अपने बोस्तों